हाय दोस्तों, नमस्कार। आज हम आपको अपने क्लाइंट से मिलवाएंगे जिनका हेयर ट्रांसप्लांट हमने एट मंथ्स पहले किया था। आज उनके आपको रिजल्ट्स भी दिखाएंगे। ये हमारे क्लाइंट है, इनका एट मंथ्स पहले ग्रेड सिक्स एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया के लिए ट्रांसप्लांट हुआ था और इनका मैं डोनर एरिया दिखा देता हूँ। आप ये देखिए, इनका बहुत लिमिटेड डोनर एरिया था। ये डोनर एरिया था, हमने यहाँ से ग्राफ्ट लिए थे और आगे इम्प्लांट किए हैं। ये एट मंथ्स पहले किए थे। अब आप इसमें दो चीज़ें देखने वाली हैं कि एक, इनका कोई देख के ये नहीं बता सकता कि इनका ये ट्रांसप्लांटेड हेयर्स हैं, ये सारे के सारे। ये इनकी डायरेक्शन हेयर्स की बिल्कुल नेचुरल हेयर्स के जैसे है और जो हमने एंगल दिया हुआ है ट्रांसप्लांटेड हेयर को वो बिल्कुल ही नेचुरल है। ये हेयर लाइन मैं आपको शो कर रहा हूं इनकी, ये देखिए। और डेंसिटी अगर आप देखेंगे, आप इनको क्लोज में आके दिखाइए, ऊपर से भी दिखा देते हैं आपको डेंसिटी, आपको just like a normal hair इनकी डेंसिटी ये सब दिखेगी। हमने इनका ये four to five finger area cover किया था क्योंकि हमारे पास लिमिटेड डोनर एरिया था। ये देखिए, ये डोनर था और निकालने के बाद भी इनका ये डोनर एरिया है। अब इनका ये छोटा सा एरिया क्राउन का बचा हुआ है जिसको हम नेक्स्ट शिफ्ट में लेंगे। इसके लिए हमें जो ऑक्सीपिटल हेयर है, जो सर के पिछले भाग के हेयर हैं, इसको हम बियर्ड के हेयर के साथ मिला के हम क्राउन एरिया में करेंगे। तो दोस्तों, कभी भी ग्रेड सिक्स एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया है तो इसमें आपको क्या करना है कि पहले एक ही सिटिंग लीजिए, उसमें आपको रिजल्ट्स का भी पता चल जाएगा, क्योंकि बहुत लिमिटेड डोनर एरिया है, मतलब कि इतना ज्यादा नहीं है कि इनका हम एक बार में पूरा सर को भर पाते, क्योंकि हमें पिछले इन्हीं के बाल इन्हीं से लेके इन्हीं को लगाने हैं, तो इसलिए इसको दो सिटिंग में ही ग्रेड सिक्स या ग्रेड फाइव वाले जो भी क्लाइंट्स हैं उनको दो सिटिंग में ही करवाना चाहिए। और ये एफ यू ई टेक्निक से किया था। आप इनकी हेयरलाइन में देखेंगे, क्लोज करके दिखाइए, इनमें कोई बम्प्स नहीं है और just like a natural one दिख रहे हैं। ये देखिए हेयरलाइन, और ऊपर से भी नीचे कीजिए थोड़ा सा, ये देखिए ये इनका है। ये अब कहीं पे भी जाते हैं तो इनसे कोई नहीं पहचान पाता कि इनका हेयर ट्रांसप्लांट हमने किया था, और वो भी मात्र आठ महीने पहले। ये बिल्कुल गंजे थे, इनका बिल्कुल लुक बदल चुका है। अब हम इन्हीं से ही इन्हीं के अनुभव के बारे में जानेंगे। हाँ जी
सर, मैं पत्रकार हूँ, पुष्पेंद्र भारद्वाज मेरा नाम है। मुझको खुद मेरे स्टाफ के जो सहकर्मी है वो नहीं पहचान पाते कि ये हेयर ट्रांसप्लांट है, और मेरे परिवार में भी अब इस बात को लोग भूल चुके हैं, मेरे परिवार के मेंबर, कि मैंने हेयर ट्रांसप्लांट कराया है।
आपका डर्मावेव से हेयर ट्रांसप्लांट करवाने के बाद क्या अनुभव रहा और जो लोग गंजे हैं उनको आप क्या सलाह देंगे कि उन्हें हेयर ट्रांसप्लांट के लिए जाना चाहिए, इसमें कितना पेन होता है, या आपको कोई भी आ, अच्छा या बुरा एक्सपीरियंस रहा तो वो कृपया हमारे दर्शकों को बताएं।
पहले तो मुझको इस, इस बारे में डर लगता था, मैंने जानकारी की थी, लेकिन जब मैंने यहाँ पे डर्मावेव में कराया मुझे कोई भी जो है तकलीफ नहीं हुई, बड़े आराम से जो है मेरा हुआ और बाद में भी मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई। सेकंड शिफ्ट करानी मुझे यही थी, लेकिन मैंने एक्सपीरियंस के लिए एम्स में भी दिल्ली ट्राई किया और गुड़गांव में भी ट्राई किया, दो तीन जगह मैंने डिस्कस किया। वो खुद नहीं पहचान पाए कि मैंने हेयर ट्रांसप्लांट करा चुका हूँ, मैं फर्स्ट सीटिंग करा चुका हूँ। तब मैंने बेहतर ये समझा कि मुझे सेटिंग दूसरी शिफ्ट भी यहीं करानी चाहिए, क्योंकि उनके यहाँ मुझे इतना अच्छा रिजल्ट दिखा नहीं।
दोस्तों ये आ, ब, आ, इंडिया के बहुत नामी गिरामी हॉस्पिटल्स में भी होके आए हैं, सेकंड सिटिंग के लिए पता करने गए थे, लेकिन आ, इन उन डॉक्टरों को भी आश्चर्य हुआ कि इन्होंने ट्रांसप्लांट डर्मावेव से करवाया हुआ है या इनका ट्रांसप्लांट हुआ हुआ है, वो यकीन ही नहीं कर पाए थे। तो दोस्तों बिल्कुल आप अपना नेचुरल लुक पा सकते हैं एफयूई हेयर ट्रांसप्लांट टेक्निक के द्वारा। डर्मावेव में डायरेक्ट हेयर इम्प्लांटेशन और एफयूई टेक्निक दोनों अवेलेबल हैं। इनका हमने एफयूई टेक्निक से किया था और रिजल्ट आपके सामने है। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू.